मित्रों जय सिया राम। आज उपस्थित हूँ आपके सामने Hindu jeevan gyan चैनल में शनि शिंगणापुर के दो अति महत्वपूर्ण रहस्य को लेकर। यह बहुत ही गुप्त जानकारी है तो आपके साथ साझा कर रहा हूँ। आशा करता हूँ आपको बहुत पसंद आएगा। और जब कभी भी आप शिंगणापुर जाएंगे तो ये रहस्य आपके बहुत काम आएगा। मित्रों, जैसा कि आप जानते भी होंगे कि महाराष्ट्र के अहमदनगर में शिंगणापुर एक गांव है जो अब शनि शिंगणापुर के नाम से जाना जाता है। इस गांव की सबसे बड़ी खासियत यह है मित्रों कि इस घर गांव में किसी भी घर में कोई भी व्यक्ति न सूटकेस रखता है न अलमीरा रखता है और किसी भी घर में कोई ताला नहीं लगाता। ये मतलब स्पष्ट आदेश है शनिदेव का, इसलिए वहाँ आपको ताला नहीं मिलेगा किसी भी घर में। इसलिए यह गांव जो है विश्व प्रसिद्ध हो गया इस चीज़ को लेकर। तो आइए जल्दी से जानते हैं शिंगणापुर में शनिदेव कैसे आए। मित्रों, एक बार बहुत ज़बरदस्त बाढ़ आई थी उस गांव में। बहुत दैवीय शक्तियां भी बहुत बह रही थी, बहुत सारे देवी देवता की मूर्तियां बह रही थी। ऐसे में बहते हुए एक पत्थर जो है इस गांव में आके तट पे लग गया। बहुत ही चमकीला पत्थर था और इस पत्थर की जो लंबाई थी मित्रों, यह पाँच फीट नौ इंच थी और इसकी जो चौड़ाई थी एक फीट छः इंच थी। तो जब बाढ़ का पानी उतरा तो गांव का एक सर्वसाधारण कोई मनुष्य था जो उधर से गुजर रहा था, उसकी नज़र पड़ी इस पत्थर पे। बहुत चमकीला पत्थर को देखकर उसको लगा बहुत महंगा पत्थर होगा, इसको उठा के अपने घर ले जाते हैं। लेकिन उठाना तो दूर, वो हिला भी नहीं पाया। तो फिर सोचा कि चलो इसको तोड़ के इसका कुछ भाग ले जाते हैं घर पे। तो उसने हथौड़ा और काटने वाला छेनी लेकर आया और उसने जैसे ही पत्थर पे चलाया तो उस पत्थर से खून बहने लगा। इतना देखकर वो आदमी जो है वहाँ से भाग चला। जाकर उसने सारी बात गांव वालों को बताई। तो चूंकि उसने रात में ये सारी बातें बताई थी तो गांव वाले दूसरे दिन वहाँ गए देखने और सोचा कि इस पत्थर को उठाकर कहीं अच्छे जगह रख देते हैं। तो पत्थर जब उठाने लगे लोग तो किसी से मतलब कई लोगों से वो पत्थर नहीं हिला। फिर सब थक हार कर घर चले गए कि चलो फिर देखते हैं, कोई उपाय करते हैं कैसे उठाया जाए। तो शनिदेव ने उस व्यक्ति को रात में स्वप्न दिया और अपने बारे में बताया कि मैं शनिदेव हूँ और ये मूर्ति तुम कितना भी प्रयास करोगे नहीं उठेगा, लेकिन उठाना भी है तुमको और इसको स्थापित भी करना है। लेकिन यह मूर्ति उठेगी तब जब उठाने वालों में कोई सगा मामा और भांजा साथ में होगा।
तो उस आदमी ने सुबह यह बात गांव वालों को बताई, तो गांव वाले जब गए तो मामा भांजा को भी साथ में लेकर गए और वो मूर्ति बहुत सहजता से उठ गई और उठाकर उसने एक मैदान में एक चबूतरे पर स्थापित कर दिया। आज भी शनिदेव वहीं पर स्थापित है, खुले में, धूप में, कोई छत्र नहीं है उनके ऊपर। तो मित्रों, एक पहला रहस्य तो यह है कि मामा भांजा के उठाने से उठे, तो आप भी अगर मामा भांजा दर्शन करने जाते हैं तो आप दोनों को बहुत लाभ होगा। दूसरी बात कि जब शनि शिंगणापुर में दर्शन के लिए जाइए तो आपको सिर्फ सीधा देखता हुए देखते हुए जाना है, कोई कितना भी आवाज़ लगाए तो पीछे मुड़कर नहीं देखना और फिर वहाँ जाकर उनके दर्शन के उपरांत भी आपको सीधा वापस आना है, पीछे मुड़कर नहीं देखना, अन्यथा आपको बहुत नुकसान होगा। और अगर आप पीछे नहीं देखते हैं और चले आते हैं तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। तो मित्रों, ये शनि शिंगणापुर की कहानी थी। और यदि आप शनि ग्रह पीड़ा से पीड़ित हैं और शनि शिंगणापुर नहीं जा पा रहे हैं तो आप शनिदेव का ध्यान करिए और उड़द और सिंदूर और उसमें थोड़ा सा तेल और थोड़ा सा गुड़ भी रख लीजिए, किसी पीपल के पेड़ पे जाकर अर्पित कीजिए। आप तीन शनिवार कीजिए, आपको चमत्कारिक लाभ होगा। कर कर देखिए, फिर बताइए। जय सिया राम।